श्री शिवाय नमस्तुभ्यम मेरे प्रिय वृषभ राशि के साथियों, चार नवंबर को बन रहे हैं दुर्लभ योग संयोग। शिव कृपा से होंगे सभी कार्य सिद्ध, प्रभावशाली योगों में बढ़ेगी आपकी दिनचर्या बहुत सुखद। चलिए जानते हैं इस दिन के बारे में, उससे पहले पंचांग की बात करूँ तो चार नवंबर का दिन सोमवार का दिन है। देवों के देव महादेव को समर्पित दिन। चंद्रमा का संचार दिन रात वृश्चिक राशि में रहेगा। सूर्य से चंद्रमा दूसरे भाव में मौजूद होने की वजह से वैशी योग बन रहा है। साथ ही कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि और इस दिन सर्वार्थ सिद्धि योग से तमाम कार्य सिद्ध होंगे, तो वहीं अनुराधा नक्षत्र का भी दुर्लभ योग बनना है, जिससे इस दिन का महत्व बढ़ गया है। इस दिन आपका भाग्य पचासी प्रतिशत साथ देगा और आपका लकी कलर जो है वो प्रॉपर व्हाइट और ब्लू रहने वाला है। साथियों, वृषभ राशि वालों के लिए दिनचर्या लाभदायक बनेगी। वैदिक ज्योतिषी गणना के मुताबिक चंद्र राशि पर आधारित ये प्रेडिक्शन है। साथियों, पुराने निवेश से आज आपको अच्छा रिटर्न मिलेगा। अपनी क्षमताओं के बल पर बड़ी उपलब्धि हासिल करने में सक्षम होंगे। कुंडली में चंद्र ग्रह की स्थिति मजबूत होगी और भगवान शिव का आशीर्वाद भी मिलेगा, जिससे आपको मानसिक शांति और कार्यों में सफलता का अनुभव होगा। और ये दिनचर्या आप लोगों के लिए कई चीज़ों में लाभदायक, तो एक दो चीज़ों में आपको सावधानी इस दिन बरतनी होगी। इस दिन वृषभ राशि के जातकों को कोई बड़ी चीज़ हासिल हो सकती है या जिसका ड्रीम आप सोच रहे थे, आपका ड्रीम है जो पूरा नहीं हो रहा था, वो होना चाहिए था, वो अब होता हुआ नजर आएगा। आज का दिन लाभदायक रहने वाला है। आपको किसी नए पद की भी प्राप्ति हो सकती है। सामाजिक कार्यक्रमों से आपके जुड़ने का मौका भी मिलेगा। यदि कोई प्रॉपर्टी से संबंधित डील लंबे समय से अटकी हुई थी तो वो भी फाइनल हो सकती है। आपको किसी नई संपत्ति की खरीदारी करने का मौका भी मिलेगा। सरकारी नौकरी में कार्यरत लोगों को अपने कार्यस्थल पर विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है, अन्यथा आपके शत्रु बाजी मार जाएंगे। आपको किसी पुराने मित्र से लंबे समय के बाद मुलाकात करने का मौका मिलेगा। साथ ही आज के दिन माता-पिता के आशीर्वाद से आपको कोई रुका हुआ काम भी पूरा हो सकता है। स्टूडेंट्स का ये दिन अपने लिए बहुत ज़्यादा सिंसियरली पढ़ाई पर ध्यान देने का रहने वाला है, अन्यथा आप पिछड़ सकते हैं। इसके साथ ही प्रेम जीवन की बात करूँ तो प्रेम जीवन में अनबन बनी रही है। ईगो से अगर आप इस चीज़ को हैंडल करेंगे तो बिल्कुल सारी चीज़ें बिगड़ जाएंगी। इसलिए चाहिए कि आप अपनी ईगो को साइड में रखें और अपने प्रेम संबंधों को मधुर बनाएं। वैवाहिक जीवन सामान्य तरीके से चलता रहेगा। साथ ही व्यापारियों को मोटा मुनाफा होगा, काफ़ी बड़ी-बड़ी डील यहाँ पर मिलेंगी। कार्यस्थल पर कार्य का अत्यधिक बोझ होगा, खान-पान भी काफ़ी अस्त व्यस्त होता हुआ नजर आ रहा है। इसके साथ ही मौसम के हिसाब से आपकी दिनचर्या भी थोड़ी सी प्रभावित होने वाली है। स्वास्थ्य प्रभावित होने वाला है, जिसकी वजह से आप काम बड़े ही आलस्य के साथ करेंगे, समय पर नहीं कर पाएंगे। तो इस दिन को मंगलकारी बनाए रखने के लिए किसी बेल पत्र के वृक्ष के नीचे आटे का दीपक जरूर जलाइएगा महादेव का नाम लेकर।